Welcome friends, trading psychology series की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज के सेशन में हम लोग जानेंगे कि Stop Loss क्यों ज़रूरी है trading में। जब भी आप ट्रेड करेंगे तो सबसे ज़रूरी जो बात होती है प्रॉफिट के अलावा, प्रॉफिट से पहले भी वो होती है Stop Loss लगाना। Stop Loss जैसा कि नाम से आप समझ रहे हैं कि लॉसेस को वो रिस्ट्रिक्ट करता है। अगर ट्रेड आपके डायरेक्शन के अगेंस्ट में जाता है तो आपको उस ट्रेड से एग्जिट दिलाता है, यानी कि एग्जिट बाहर कर देता है आपको। तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि Stop Loss क्यों ज़रूरी है। बहुत सारे traders या अमूमन जो शुरू में जो नौसिखिया traders होते हैं वे Stop Loss को इतनी अहमियत नहीं देते, लेकिन धीरे धीरे उनको यह एहसास हो जाता है कि Stop Loss लगाना ज़रूरी है। मैं उसी एस्पेक्ट्स पर आज यहाँ पर बात करने वाला हूँ और यह trading psychology का इम्पॉर्टेंट हिस्सा है कि Stop Loss क्यों लगाना ज़रूरी है। बहुत से लोगों को यह क्लियर ही नहीं होता है कि Stop Loss न लगाने से क्या नुकसान हो सकता है। अगर वो जान जाएं कि इसके इतने बड़े बड़े नुकसान हो सकते हैं तो उसके बाद वे Stop Loss ज़रूर लगाएंगे। आइए देखते हैं। तो आपको पता है कि सेफ्टी हर एक फील्ड में रिक्वायर्ड है। जैसे मान लीजिए आप कार चला रहे हैं तो आपको एयर बैग्स की भी ज़रूरत है। अगर आप ऊंचाई पर चढ़े हुए हैं, ऊंचे बिल्डिंग्स पर काम करते हैं तो आपको फॉल अरेस्टर्स लगाना ज़रूरी है। बाइक चलाते हैं तो हेलमेट लगाना ज़रूरी है। अगर जीवन में किसी अनसर्टेनिटी से बचना है आपको, अगर आप चाहते हैं कि आपके स्पाउस या आपके फैमिली मेम्बर से डिपेंडेंट्स को कोई परेशानी ना हो, तो उसके लिए आपको टर्म इंश्योरेंस लेने की ज़रूरत पड़ेगी। उसी तरीके से जब आप trading में हो तो आपको Stop Loss लगाने की ज़रूरत होती है। जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हो, इमेज में आप देख रहे होंगे कि क्या दिखाया जा रहा है इस इमेज में कि रेड कैंडल जो है वो सिंबॉलिकली दिखाया जा रहा है कि एकदम नीचे तक जा रही है और ये भाई साहब देख रहे हैं। अगर इनका Stop Loss कहीं होता तो वो हिट हो गया रहता और यह ट्रेड से एग्जिट हो चुके होते, लेकिन ऐसा नहीं है। ये उन्होंने ट्रेड से एग्जिट नहीं लिया हुआ है और ये घबराए हुए हैं कि इतना ज़्यादा लॉस कैसे हो सकता है। अगर मैं अपनी स्टोरी बताऊं तो पहले मैं जैसे कि बता रहा हूं कि शुरू में हर एक लोग नहीं लगाता, यानी कि बहुत सारे लोग नहीं लगाते हैं Stop Loss. मैं भी नहीं लगाया करता था। मुझे लगता था कि अल्टीमेट लॉस क्यों दूं मैं मार्केट को, मार्केट को लॉस देना मुझे अच्छा नहीं लगता था शुरुआत के समय में। फिर इतने बड़े बड़े लॉसेस हो गए, अल्टीमेटली इतने बड़े लॉसेस हो चुके हैं कि उसके बाद से ऐसा लगा कि अब तो Stop Loss नहीं दिया तो trading करियर ही स्टॉप हो जाएगा। इसलिए उसके बाद से Stop Loss तो कंपलसरीली लगाना मैंने शुरू कर दिया और उसके बाद से रिजल्ट अब हमारे फेवर में है। अगर लॉसेस कम होंगे ना तो आप अल्टीमेटली प्रॉफिट में आ जाएंगे, वरना होगा क्या कि छोटे छोटे विन्स होंगे और बड़े बड़े लॉसेस हो जाएंगे, उल्टा ही होगा। यानी कि आप टेन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड अर्न करेंगे और एक बार में फोर्टी थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड लूज़ कर देंगे, तो आपको कई दिनों की जो अर्निंग्स है वह एक ही दिनों में समाप्त हो जाएगी। उससे बचने के लिए आपको लगाना चाहिए Stop Loss.
काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। बहुत सारे लोग यहाँ पर लिखा है कि not placing stop loss thinking that price is fluctuating. कुछ नए लोग मिलते हैं या नए traders तो वो कहते हैं कि भाई प्राइस तो इतना फ्लक्चुएट कर रहा है, मैं Stop loss नहीं लगाऊंगा। क्यों? क्योंकि वो प्राइस ऑटोमेटिकली या कभी-कभी तेज़ी से उनके Stop loss को हिट कर देता है। तो भाई कोई फ्लक्चुएट कर रहा है चीज़ तो आपको तो उसमें और अच्छा से लगाना चाहिए ना Stop loss. क्यों? क्योंकि आपको तो पता ही नहीं है कि अगले क्षण क्या होने वाला है। आप यह सोच कर उसको छोड़ दे रहे हैं कि प्राइस ऊपर जाएगा या प्राइस नीचे चला गया तो, तो आपके अगेंस्ट में तो कभी भी जा सकता है। वो जो चीज़ फ्लक्चुएट कर रही है, जो हमेशा बदल सकती है, उससे तो आपको और सावधान ही रहना चाहिए। आप सावधान नहीं रहेंगे, Stop loss नहीं प्लेस करेंगे तो आपको अल्टीमेटली नुकसान ही होगा। कुछ लोग और कहते हैं कि उनका Stop loss माइंड में ही होता है। ये तो अजीब तरह के प्राणी हो सकते हैं कि जिनका Stop loss उनके माइंड में है। वो तो ऐसे ही कहें कि कोई बिना हेलमेट की गाड़ी चला रहा हो और यह तर्क दे कि मेरा एक्सीडेंट नहीं होता है, मैं बहुत सेफ्टी से गाड़ी चलाता हूँ। अरे आपको पता नहीं है कि अगले क्षण क्या हो सकता है। माइंड में Stop loss रखने से कुछ नहीं होगा। क्यों? आप सोचेंगे कि जब उस प्राइस लेवल तक आएगा तो आप एग्जिट कर लेंगे। मन में रखने का यही मतलब हुआ कि कई बार ऐसा होता है कि जब आप उस प्राइस लेवल तक आएंगे तो आप विचार ही बदल देंगे Stop loss का। आप कहेंगे कि छोड़ो फिर तो ऊपर चला ही जाएगा, कितना बार तो ऐसा कर चुका है। ऐसे मेंटालिटी रखने पर आप अल्टीमेटली सक्सेसफुल नहीं होने वाले trading करियर में, क्योंकि बहुत बार आप बिग लॉसेस देंगे और आप अपने आप अपनी गलतियों का एहसास हो जाएगा आपको। अगर मैं अपनी कहानी सुनाऊं तो शुरू के समय में एक बार मैंने यही सोच रखा था कि Stop loss तो मेरे माइंड में है, जब प्राइस वहाँ तक आएगा तो मैं अपना मैं एग्जिट ले लूँगा। लेकिन अचानक हुआ क्या कि उस समय जैसे ही मुझे ऑर्डर डालने थे, ऑर्डर लग ही नहीं रहा था, यानी कि एग्जिट ऑर्डर लग ही नहीं रहा था, सेल ऑर्डर लग ही नहीं रहा था। क्यों? क्योंकि उस समय मेरा इंटरनेट कनेक्शन फेल हो चुका था, इमरजेंसी लिखा हुआ उसमें आ रहा था। अब पता ना क्या अनएक्सपेक्टेड एरर आया तो इंटरनेट कनेक्शन ही गायब और मैं Stop loss लगा ही नहीं पाया, मतलब कि एग्जिट ले ही नहीं पाया और भयानक तरीके का लॉस हुआ मुझे। उसी दिन से कान पकड़ लिया मैंने कि नहीं भाई, बिना एस एल ऑर्डर डाले पहले से ही बाई ऑर्डर के साथ ही आप डाल दीजिए अपना Stop loss ऑर्डर उसी समय या उसी के बाद, ताकि अनसर्टेन सिचुएशंस में आप कम से कम बच तो जाएं। वरना निर्मला सीतारमन जिस दिन अनाउंसमेंट की थी और बैंक निफ्टी काफ़ी तेज़ी से ऊपर भागा था, सोचिए जिन्होंने शॉर्ट करके रखा होगा उनकी तो हालत ख़राब हो गई होगी, उनका तो हालत ख़राब हो गया होगा मतलब उस समय। लेकिन उन बड़े प्लेयर्स का Stop loss रहता है, कहाँ निकलना है कहाँ एंट्री करना है उनको पता होता है, इसलिए उन्हें किस, किसी चीज़ से कोई दिक्कत नहीं रहता। छोटे रिटेलर ऐसे ही एंट्री कर जाते हैं और मार्केट उनको भगा देता है वहाँ से तुरंत, एग्जिट उनको जल्दी कर, जल्दी हो जाते हैं वो एग्जिट।
कुछ और भी लोग हैं जो कहते हैं कि उनका एसएल हंट हो जाता है। तो एसएल हंट हो जाने का मतलब यह है कि आप अपने मन से Stop Loss लगा रहे हैं, यानी कि आप यह सोच कर आए हैं कि आज मैं थर्टी पॉइंट्स का Stop Loss दूंगा। आप मार्केट के कंडीशंस को देखिए पहले, जब तक आप मार्केट के कंडीशंस को नहीं देखेंगे और उसके अनुसार अपने Stop Loss को नहीं एडजस्ट करेंगे तब तक आप के Stop Loss की कोई वैल्यू नहीं है। वो Stop Loss हमेशा हंट होगा ही। क्यों? अगर मान लीजिए volatile इंडेक्स जैसे कि बैंक निफ्टी है, अगर बैंक निफ्टी में कोई थर्टी पॉइंट सोच रहा है कि मैं Stop Loss रखूँगा, फोर्टी पॉइंट फिफ्टी पॉइंट भी रखे तो उसको यह आसानी से पता होना चाहिए कि इतने मूवमेंट वो तुरंत दे जाता है, ऊपर नीचे इससे ज़्यादा पॉइंट्स का वो मूवमेंट दे जाता है। तो आपके तो Stop Loss नहीं हंट होंगे अल्टीमेटली, और आप अंत में पछताएंगे ही कि ये क्या हो रहा है, सिर्फ Stop Loss ही मेरा हिट हो रहा है। आप चीज़ों के volatility के अनुसार Stop Loss रखें, उसके लिए आप ए टी आर इंडिकेटर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट है कि don't regret, follow your plan. आप पछताइए नहीं किसी भी चीज़ पे, आप अपने प्लान को फॉलो करिए। सुनने और कहने में तो काफ़ी आसान लगता है कि प्लान फॉलो कीजिए, प्लान फॉलो कीजिए, लेकिन जब प्लान फॉलो करने की बारी आती है तो अल्टीमेटली लोग वहीं पे चूक जाते हैं और बाद में पछताते हैं। पछताते क्यों है पता है? प्लान को फॉलो न करने के बाद वो पछताते हैं। तो सबसे अच्छा है कि भाई प्लान को फॉलो कीजिए, कम से कम पछतावा तो नहीं होगा ना। अपने करने पर लोग ज़्यादा दुखी हो जाते हैं अगर वो चीज़ फॉलो ना करे तो। और pain of discipline is better than pain of regret. मैं इसको आगे आगे समझाऊंगा और जो कंक्लूजन है वो भी मैं आगे समझाऊंगा। क्यों? क्योंकि मैंने और भी बहुत सारे स्लाइड्स मीम्स के फॉर्म में आगे यहाँ पर डाले हुए हैं, इन बातों को एलोबरेट करते हुए उसमें बताया गया है। जैसे कि यहाँ देखिए, only risk is in your control और risk is in your hand. इस डॉग को नहीं पता है कि वो कितना बड़ा रिस्क ले रहा है, क्यों? उसको तो अच्छा लग रहा है, इसको तो अच्छा ही लग रहा है ना कि मैं क्या क्या कर रहा हूँ, लेकिन इसको पता नहीं कि ये कितना बड़ा रिस्क ले रहा है। तो मार्केट में भी ऐसा ही है कि जैसे आप ट्रेड में इंटर लेते हैं, आपको नहीं पता कि अगले क्षण क्या होने वाला है। आप एक बहुत बड़ा रिस्क लेते हैं उस समय, अगर उस रिस्क को आप मैनेज नहीं करेंगे तो अल्टीमेटली आप वहाँ पर डूबेंगे ही, मरेंगे ही। ठीक है, एग्जिट बटन हमेशा आपके साथ है, आप एग्जिट कीजिए, तुरंत एग्जिट कीजिए। अगर ट्रेड आपके अगेंस्ट में गया तो बिना सोचे एग्जिट कीजिए वहाँ से पहले। जैसे आप एग्जिट कर जाएंगे आपका मेंटल हरासमेंट, मेंटल जो बोझ है वो तुरंत खत्म हो जाएगा। वरना अगर आप लूजिंग ट्रेड्स में बने रहेंगे तो लूजिंग ट्रेड में बने रहने के कारण सिर्फ वहाँ पैसों का नुकसान नहीं होता, बल्कि आपका मेंटल हरासमेंट भी होता रहता है। उस मेंटल हरासमेंट से बचने के लिए आपको एग्जिट वहाँ पर लेना पड़ेगा। कोई दूसरा कोई आकर के आपको एग्जिट वहाँ पर नहीं दिलाने वाला, आप खुद ही, आपको खुद ही हिम्मत बांध कर एग्जिट करना होगा। होता क्या है कि जो नए traders हैं, यानी कि जो अभी अभी मार्केट में आए हैं, वो क्या करते हैं कि एग्जिट नहीं करते हैं, यानी लूजिंग ट्रेड में वो शांति से बैठे रहते हैं और जब उनको स्मॉल प्रॉफिट्स दिखते हैं तो तुरंत वहाँ से भाग जाते हैं। जबकि एक्सपर्ट लोग जो हैं लूजिंग ट्रेड्स में पहले निकलते हैं, विनिंग ट्रेड्स में वो आराम से रहते हैं, ताकि अपने विनिंग जो पॉसिबिलिटीज़ है उसको और बढ़ाते रहते हैं कि इससे ज़्यादा और अर्निंग हो जाए। तो रिटेल और स्मार्ट प्लेयर्स में यही अंतर है। तो रिस्क आपके हाथ में है और आपको एग्जिट करना आना चाहिए।
ठीक है, एक बार यहाँ पे मीम के फॉर्म में लिखा हुआ है कि next time I will place trailing stop loss. क्यों? क्योंकि बर्बादी हो जा रहा है सारा चीज़ अगर आप <laughs> Stop loss नहीं डाले हुए हैं तो। यहाँ पर एक और अच्छा मीम्स के फॉर्म में है, ये Stop loss के रूप में अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ आ जाएगा। अगर Stop loss नहीं है तो गया नीचे, जैसे कभी कोरोना पेंडेमिक का न्यूज़ आ गया। अभी हाल फिलहाल में ही फिर से चाइना में कोरोना का जो कहर है वो बढ़ने लगा था, तो उसकी न्यूज़ आते ही मार्केट में क्या हो रहा है, सिस्टमेटिक तरीके से सारे शेयर्स में पैनिक मच गया और लोग वहाँ से सेल करके भागने लगे। जिस प्राइस में सेल करने की पॉसिबिलिटी मिली उसी प्राइस में वो लोग सेल करके वहाँ से चले गए। फिर आता है यहीं पे my life when betting without a strategy. बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि यूट्यूब वगैरह से या क्या कहते हैं उधर ट्विटर, टेलीग्राम और बहुत सारे अन्य जगहों से स्ट्रैटेजीज देख लेते हैं और स्ट्रैटेजी देख करके और लगते हैं ट्रेड करने बिना उसको बैक टेस्ट किए या बिना उसकी क्रेडिबिलिटी को समझे हुए। तो वही होता है, आप किसी ऐसे जगह पर जा करके फंस जाएंगे जहाँ से आपको फिर उतरना मुश्किल हो जाएगा। तो यह मीम उसके लिए ही सुटेबल है। और ये भी मीम काफ़ी बेहतर है क्या कि जब आप Stop loss नहीं लगाते हैं तो आपका कैपिटल कहता है कि ठीक है भाई अब मैं चलता हूँ, क्यों कैपिटल ड्रॉ डाउन हो जाएगा। याद रखिए हमेशा कि प्रॉफिट के पैसे से अगर आप ट्रेड करेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन आप अगर कैपिटल को ही दांव पे लगा देंगे तो कैपिटल लूज कीजिएगा तो फिर आपके पास कुछ बचेगा ही नहीं बेट करने के लिए। लैरी हाइट यही ना कहते हैं कि अगर आपके पास कैपिटल है तो आप ट्रेड करेंगे, ट्रेड करने के लिए कैपिटल चाहिए, सिंपल सा बात है। अगर बार बार आप बिना Stop loss के लगते हैं तो बार बार नुकसान होगा तो आपको गुस्सा आएगा। जब आप बिना Stop loss के ट्रेड करेंगे तो आपका पारा ऐसे ही हाई होगा। अगर आपने Stop loss को एक्सटेंड कर दिया हुआ है तब तो और आपका बीपी हाई होने वाला ही है। मान लीजिए किसी ट्रेड में आपने तीस पॉइंट का Stop loss रखा था और कुछ समय बाद प्राइस अगर वहाँ पर आता है और आपने उसको चालीस पॉइंट का Stop loss कर दिया, फिर वह चालीस पॉइंट के नज़दीक जाने लगेगा ना, तो सेम सेम इसी तरीके का आपको, आपका हरकत होने लगेगा। आपको लगेगा कि वो पहले तो इतना जा ही रहा था और भी जा रहा है और भी मनी लूज कर रहे हैं, तो इसमें और समस्या है। कुछ लोग इस पर हंसते हैं कि <laughs> Stop loss होने के बाद आपका टारगेट चला गया, मुंह ऐसे बनाएंगे सलमान खान की तरह जिस तरह से इन्होंने बनाया हुआ है। अरे भाई, तो आप इसमें यह चीज़ का ध्यान रखें कि आपके Stop loss को हिट करके टारगेट की तरफ गया है तो आपको री एंट्री भी तो लेना था। आपने री एंट्री अगर लिया रहता तो आप टारगेट की तरफ गए रहते हैं। अगर आपका रिस्क टू रिवार्ड रेशियो सही रहता तो आप अल्टीमेटली कुछ विनिंग पोजीशन में ही रहते हैं, ठीक है। लेकिन आपने री एंट्री भी नहीं लिया और आप इस चीज़ को देख करके दुखी हो रहे हैं कि आपका Stop loss के बाद टारगेट चला गया। ऐसा भी तो हो सकता था कि Stop loss के बाद नीचे चला जाए, जब आपको किसी सर्टेन सिचुएशन के बारे में पता ही नहीं है कि क्या होने वाला है। और जब चीज़ हो जाता है तो हाइंड साइड में सब चीज़ अच्छा लगता है।
मैं हमेशा कहता हूँ कि हाइंड साइड में सब चीज़ अच्छा लगता है। जब जो चीज़ हो चुका, बीत चुका, आपने देख लिया कि Stop Loss के बाद या टारगेट गया है और आप दुखी हो रहे हैं, तो आपने री एंट्री क्यों नहीं लिया जब आपको इतना ही कॉन्फिडेंस था कि टारगेट की तरफ जा ही रहा है तो? या तो आप इस बात को भी मान कर रखिए कि नीचे भी जा सकता था और आप वहाँ अल्टीमेटली सेव हो चुके होते हैं, सेव हो चुके हैं। तो दोनों पॉसिबिलिटीज़, इसी को रिवर्स इमोशन कहा जाता है। और रिवर्स इमोशन trading में आएगा ही, आपको इससे बचने के बहुत सारे उपाय सोचने होंगे। जब भी आपको लगे कभी कि मेरे अपोजिट वर्क हो रहा है यहाँ पे, तो सोचिए कि इसके अपोजिट भी तो हो सकता था। आप ट्रेड लिए तो कोई ज़रूरी है कि आपका ट्रेड आपके डायरेक्शन में ही जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता। ट्रेड आपके अगेंस्ट भी जा सकता है। तो इन, इन चीज़ों के बारे में भी आप सोचें, ऑटोमेटिक आपको किसी तरह का इमोशनल बायस नहीं आएगा। जब आप टारगेट और Stop Loss लगा देते हैं तो आप एकदम सुकून भरा ज़िंदगी आप trading में जी सकते हैं। आपने मार्केट के ऊपर छोड़ दिया कि भाई या तो मेरा Stop Loss ले लो या तो मुझे टारगेट दे दो, या इन दोनों के बीच में मुझे रखो, आप रिलैक्स रहेंगे। लेकिन आप बिना Stop Loss के हैं, बिना टारगेट के हैं, एक कहावत है बिना नाथ पगहा के आप घूमेंगे अगर तो ऐसा ही होगा। आप हमेशा दुखी रहेंगे, हमेशा पछता पछताएंगे, हमेशा रिवर्स इमोशन में जाएंगे। लेकिन जैसे आपने अपने ट्रेड प्लान को फॉलो किया, अल्टीमेटली आपको लॉस भी हो जाएगा कभी ना, तो आपको रिग्रेट जैसा कोई फीलिंग नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपने ट्रेड प्लान को फॉलो किया, आपने अपने द्वारा बनाए गए रूल्स को फॉलो किया, इससे आपको अल्टीमेटली इनर हैप्पीनेस मिलेगी। रिग्रेट इसीलिए होता है क्योंकि आप प्लान को फॉलो नहीं करते हैं, बाद में उसको कोसते हैं कि जो हम करना चाहते थे वो हो नहीं पाया। ये तो सबसे बिगेस्ट एग्जाम्पल है कि जीवन में या किसी भी फील्ड में अपने Stop Loss होना चाहिए, यानी कि आप एक लिमिट तक जा करके उस चीज़ को कट करने की क्षमता होनी चाहिए। एग्जाम्पल है भाई महाभारत वाला, समझ ही गए होंगे आप। अगर कंक्लूजन की तरफ हम लोग बढ़ें तो इस कंक्लूजन को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिखा है कि keep calm and follow your trade plan. चलिए कुछ छूटा नहीं, मैं देख लिया था। यहाँ पर है कि keep calm and follow the plan. कहीं भी कोई भी हो, प्लान अगर आप फॉलो करेंगे शांति से तो आपको एक न एक दिन सक्सेस ज़रूर मिलेगा। रैंडमली कुछ कुछ करते रहिएगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि किस कारण से कौन सा रिजल्ट आ रहा है। इसलिए अगर प्लान को फॉलो कीजिएगा तो पता तो चलेगा कम से कम कि इसका इफेक्ट यह आ रहा है, इसका इफेक्ट यह आ रहा है। यहाँ पर मैंने कंक्लूजन में कुछ मोटिवेटिंग लाइंस की तरह समझिए, उस तरीके से मैंने यहाँ पर लिखी हुई है कि big loss hurts and small loss is forgettable. ये इसका तो मैं बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको दे सकता हूँ। क्यों? क्योंकि जब से मैंने Stop Loss लगाना शुरू किया है तब से वो कितने लॉस हुए वो मुझे पता भी नहीं, याद भी नहीं रहता। क्यों? क्योंकि छोटे लॉसेस रहते हैं, आराम से उसको मैनेज किया जा सकता है। लेकिन जो बड़े लॉसेस हैं वो आदमी को एकदम याद रहते हैं कि हाँ मैंने इस इस शेयर्स में, इस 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 डे, इस options trading के दिन कॉल खरीदने में, पुट खरीदने में, बैंक निफ्टी में या निफ्टी में या फिर निफ्टी में इतने इतने का लॉस किया। बड़े लॉसेस तो एकदम आदमी को याद ही रहते हैं जीवन भर। किसी भी ट्रेडर से अगर आप पूछ लीजिए कि अपने पांच बड़े लॉसेस बताइए, धर धर बता देगा आपको पांच बड़े लॉस। लेकिन उससे पूछे कि पांच छोटे लॉसेस बताइए तो उसको याद भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि छोटे लॉसेस तो ऐसे बहुत बहुत सारे छोटे लॉसेस वो देते रहते हैं। ठीक है, less loss means more profit. Simple सा बात है, कम लॉस करिएगा तो ज़्यादा प्रॉफिट में रहिएगा। दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार अर्न कर रहे हैं और एक लाख डेढ़ लाख रुपये जब लूज कर दे रहे हैं तो क्या होगा? ये रेशियो देख रहे हैं कितना उल्टा है, तो रेशियो उल्टा है तो अल्टीमेटली आप लॉस में रहेंगे, आपके पास कोई trading एज नहीं आएगा। एज नहीं आएगा तो आप लॉस में हैं। Remember, loss is inevitable part in trading. Mind को आप ये भी बता दीजिए कि जिस बिजनेस में हैं आप, जिस बिजनेस में है उसमें लॉस भी एक अहम हिस्सा है, आपको लॉस देना आना चाहिए। जिस दिन आप लॉस बुक करना सीख गए, प्रॉफिट नहीं, जिस दिन आप लॉस बुक करना सीख गए उस दिन से आप एक बेहतर ट्रेडर बन जाएंगे। सिंपल, जिस दिन आप लॉस बुक करना सीख जाएंगे आप एक ट्रेडर बन जाएंगे। और stop loss जो भी है ना उसको फिक्स्ड एक्सपेंसिव बिजनेस समझिए। मैं तो यही मान के चलता हूँ कि आज जिस दिन stop loss गया उस दिन मैं यह मान लेता हूँ कि आज मैंने बिजली का बिल भर दिया, आज मैंने स्टाफ की सैलरी दे दी, आज मैंने कुछ फर्नीचर्स खरीद लिए, कुछ एक्सपेंसेस हुए, इलेक्ट्रिसिटी, इंटरनेट बिल दे दिया, इस तरीके का चीज़ मैं सोच लेता हूँ कि फिक्स्ड एक्सपेंस है ये तो जाएगा ही। इस तरीके के मोनोपोली अगर आप रखिएगा, इस तरह के सोचिए, चीज़ों को सोचिएगा तो आपको कभी दिक्कत नहीं आएगा। इसलिए मैंने नीचे भी लिखा है कि think profit and loss as numbers. Green में दिख गया तो आपको प्रॉफिट हो गया, रेड में दिख गया तो आप लॉसेस हैं। वैसे आपको उससे कोई फिजिकल उससे कोई होता कुछ होता नहीं है, लॉस हो गया तो हो गया, गेन हो गया तो हो गया। तो बिजनेस में है तो इसमें लॉस गेन तो होते ही रहता है। कोई बड़ा बिजनेस कीजिए तो भयानक भयानक लॉस भी होता है, तो इसका मतलब क्या है कि दुखी हो जाए? नहीं, ये तो लॉस एंड गेन तो पार्ट ही है बिजनेस का। तो इस मेंटालिटी को अपने माइंड में फीड करना पड़ेगा, उसको बार बार बताना पड़ेगा कि इस तरीके की ही चीज़ें हैं। Be thankful when your S L got hit and got saved from the big loss. जब आपका stop loss हिट होना तो ये मत सोचिए कि मेरा stop loss हिट हो गया, मैंने इतना लूज कर दिया, नहीं, थैंकफुल बोलिए, एकदम थैंक यू बोलिए उसको कि बिग लॉसेस से बचा लिया। Stop loss सिर्फ मतलब trading लॉस को ही नहीं बचाता है, मेरे हिसाब से तो stop loss मेरे मेंटल पीस का कारण है। जैसे stop loss हिट होता है मैं ट्रेड से एग्जिट हो जाता हूँ और उसके बाद मैं शांति से बैठ सकता हूँ। वरना अगर मैं ट्रेड में हूँ और वो नीचे नीचे लगातार चला ही जा रहा है या मेरे लेवल से मेरे मतलब पोजीशन के अगेंस्ट वो जा, जा रहा है तो मुझे काफ़ी परेशानी होने लगती थी शुरुआत के समय में। अब stop loss रहता है तो अब आराम से निश्चिंत रहता हूँ, आराम से trading टर्मिनल बंद करके इधर उधर भी जा सकता हूँ। क्यों? क्योंकि पता है कि सिस्टम में stop loss लगाए हुए हैं, लगाया गया है, ऑटोमेटिक एग्जिट होगा अगर उस प्राइस तक चला जाएगा। तो इन सभी बातों को हम लोगों को क्या रखना है, ध्यान में रखना है और Stop loss ज़रूर लगाएं। आप बिलीव कीजिए कि आपका जो आउटकम है ना ओवर द ईयर्स काफ़ी सुधर जाएगा। शुरू में लगेगा कि Stop loss हंट हो जा रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आप एकदम सक्सेसफुल ट्रेडर के रूप में उभरेंगे। और यहाँ पर यह भी बात है कि शॉर्ट टर्म गेम नहीं है, ये लॉन्ग टर्म गेम है। यहाँ पर जितना लंबा समय तक आप टिके रह जाएंगे, बस समझिए कि आप ही ने वेल्थ क्रिएट किया हुआ है, सही जगह इन्वेस्ट करके या सही जगह ट्रेड करके। वरना शॉर्ट टर्म में सभी को पैसे मिलेंगे, फिर वो वापस उनको कर देंगे, और उस पैसे का वो लोग करेंगे भी क्या जो बिना किसी लॉजिक, बिना किसी नॉलेज के आया हुआ है। किसी बुल रन में इंटर कर, बुल रन में इंटर किए हुए हैं, प्राइस खूब ऊपर ऊपर जा रहा है, बतख भी हंस की तरह नज़र आ रहे हैं, लोग उसे खरीदे जा रहे हैं। जब अचानक से बियर मार्केट आता है तो सब अपने औकात पे आ जाते हैं और जगह पकड़ लेते हैं। तो मैं यही उम्मीद करूंगा कि आप अब से Stop loss ज़रूर लगाएंगे अपने trading टर्मिनल में और देखिए कि आपका रिजल्ट काफ़ी इम्प्रूव कर गया। स्मॉल स्मॉल Stop loss अगर आप देते जाएंगे ना तो लंबा ट्रेड कर पाएंगे, यानी बहुत ज़्यादा ट्रेड कर पाएंगे। लेकिन अचानक से बिग लॉस देंगे तो फिर क्या होगा, आपका नंबर ऑफ ट्रेड्स तो घट ही जाएंगे, प्लस आप डिस्करेज भी हो जाएंगे, आपको लगेगा कि वो मार्केट में कुछ नहीं है और आप एक निगेटिव मतलब लोगों में भावनाएं चली जाएंगी कि मार्केट में कुछ नहीं है, लोग लूज कर रहे हैं। So hope you enjoy this video. अपने फ्रेंड ट्रेडर जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ इसको शेयर कीजिए। देखिए जब रिजल्ट आए तो बताइएगा कि किस तरीके से आप में इम्प्रूवमेंट हुआ। Thank you.